हिंद महासागर में चीन के बढ़ते प्रभाव के बीच भारत ने एक बड़ी जीत हासिल कर ली है।
इंडिया की ये स्ट्रेटेजिक ह्यूज विक्ट्री जो इस वक्त मीडिया पर हर जगह पर खबर वायरल हो रही है, ये शतरंज की बिसात पर चाइना के लिए कितनी बड़ी मात है।
भारत के बहुत करीब आ रहा है, उसको थोड़ा सा कुछ पैसे पूसे दिया के या कुछ लेप लपा करके कहीं ना कहीं चाइना को अपनी, बांग्लादेश को चाइना अपनी तरफ खींचना चाहता था।
बांग्लादेश में अपना असर बढ़ाने में जुटे चीन को भारत ने अपनी एक चाल से करारी मात दे दी है। भारत ने बांग्लादेश के मोंगला बंदरगाह के एक टर्मिनल पर संचालन का अधिकार हासिल कर लिया है।
और बांग्लादेश जाने से पहले चाइना बड़े बड़े स्टेटमेंट दे रहा था कि हम $5 बिलियन $7 बिलियन के बारे में कुछ प्रोजेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, हम एक लोन देने की कोशिश कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। 50 करोड़ चीज उन्होंने बोली थी, लेकिन जब शेख हसीना जी वहां पर पहुंची तो जो चाइना ने उनको ऑफर करा वाज बेसिकली $100 मिलियन।
ये डील ऐसे समय पर फाइनल हुई है जब पिछले महीने बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना भारत दौरे पर आई थी। चीन भी इस बंदरगाह पर अपनी नजर बनाए हुए था। बांग्लादेश का सबसे बड़ा पोर्ट चिटगोंग है, जबकि मोंगला पोर्ट बांग्लादेश का दूसरे सबसे बड़ा बंदरगाह है।
हम तो यहाँ आए थे इकोनॉमी को स्टेबल करने के लिए, हमने बहुत बोझ उठाया, मगर हम ये डील नहीं कर सकते।
टाइम या इंडियन ओशन में इन्फ्लुएंस इसलिए बहुत अहम है कि चाइना की 80% एनर्जी इंपोर्ट्स जो हैं that pass through the Indian Ocean.
For that reason एक तो ये इनके ऊपर अगर कंट्रोल लगाएंगे तो आप या पूरा कंट्रोल लगाएं या आप ये अधूरे कंट्रोल जो हैं ये लोग बाईपास कर देंगे by one reason or another.
मुझे आपकी समझ नहीं आ रही कि आपके लीडर ने कहा जाए वहां पे, आपका वो जो लोग हैं वो जत्थे की सूरत में चले गए, फिर आप कह रहे हैं हमें रोका क्यों नहीं, हमें रोका क्यों नहीं? मुझे तो ये समझ नहीं आ रही। रज़ा हारून साहब, मैं आपसे लड़ने आ रही हूँ, ठीक है।
तो ये चाइना का डबल स्टैंडर्ड है। चाइना ये जो एक हाथ से अपने यहाँ के बेचारे ये जो उगर मुसलमान है उनको जो है वो कंसंट्रेशन कैंप में भेजता है।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। भारत ने बांग्लादेश में मोंगला पोर्ट पर एक टर्मिनल के ऑपरेशन पर अपना अधिकार प्राप्त कर लिया है। ये चीन के लिए बहुत बड़ा झटका है क्योंकि चीन इस पोर्ट के पीछे पड़ा हुआ था। भारत को इस पोर्ट पर अधिकार मिलना एक बड़ी रणनीतिक जीत है। हिंद महासागर में चीन के बढ़ते प्रभाव का मुकाबला करने और रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण विदेशी बंदरगाहों में प्रभाव बढ़ाने के भारत के व्यापक प्रयासों के हिस्से के तौर पर यह काफी अहम है। मोंगला पोर्ट चटगांव के बाद बांग्लादेश का दूसरा सबसे बड़ा पोर्ट है। ईरान में चाबहार और म्यांमार में सितवे के बाद मंगला पर अधिकार मिलना हाल के वर्षों में विदेशी बंदरगाहों के प्रबंधन के लिए भारत की ये तीसरी बड़ी सफलता है। मंगला में भारत की एंट्री चीन को परेशान करेगी। इसकी वजह यह है कि चीन अपनी सिल्क रोड के पहल के तहत हिंद महासागर में अपने प्रभाव का विस्तार कर रहा है। चीन की महत्वाकांक्षी Belt and Road Initiative project वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला में महत्वपूर्ण कनेक्टिविटी पर आधारित है। ऐसे में ये चीन के लिए बहुत प्राथमिकता वाला क्षेत्र है। चीन का लगभग 80% ऊर्जा आयात हिंद महासागर से होकर गुजरता है, जो चीन के लिए इस पोर्ट के रणनीतिक महत्व को दिखाता है।
इंडिया की ये स्ट्रेटेजिक ह्यूज विक्ट्री जो इस वक्त मीडिया पर हर जगह पर ख़बर वायरल हो रही है। आइए ज़रा इस पर नज़र डाल लेते हैं कि ये शतरंज की बिसात पर चाइना के लिए कितनी बड़ी मात है। चाइना का अपना मीडिया इसको कह रहा है कि ये वॉर ऑफ पोर्ट्स थी, और उसमें ये लिखता है, जो उनका साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट है उसमें लिखता है कि port wars, India's Bangladesh deal seen as bid to curb China's maritime ambition, के चाइना के जो मैरीटाइम एम्बिशन है उनके लिए एक बहुत बड़ा धचका है जो मोदी गवर्नमेंट ने ये कर डाला है, जिसमें इंडिया ने terminal rights to strategic Mongla port Bangladesh में हासिल कर लिए हैं। इससे पहले इसकी खबरें आती रहीं। इससे पहले हमने ये भी सुना, बहुत कुछ कहा गया कि शेख हसीना जैसे ही इंडिया का विज़िट उन्होंने किया उसके फ़ौरन बाद वो चाइना पहुंची हैं, उन्होंने क्या इजाज़त हासिल करनी है, उन्होंने क्या कहना है और अब वो देख रही हैं कि वो किसकी तरफ जाएं, क्या करें, ऐसी बहुत सारी खबरें चलती रहीं। लेकिन अब इंडिया ने ये बता दिया है कि जो वो करना चाहता था इंडिया, उसने कर डाला है। देखिए ये कि ये जो स्ट्रेटेजिक मोंगला पोर्ट है ये इंडिया के लिए कितनी फ़ायदेमंद है और ये बांग्लादेश को भी क्या देगी और चाइना इसको क्यों अपने लिए इतनी अहम समझता था। इस पर चाइना ने कोई 17 पोर्ट्स पर इंडियन ओशन में उसका इन्फ्लुएंस है बहुत ज़्यादा, कि 3 पोर्ट्स तो पहले ही वो हासिल कर चुके हैं, जिसमें म्यांमार की सितवे पोर्ट, ईरान की चाबहार पोर्ट और अब आप ये देख रहे हैं कि बांग्लादेश की मोंगला पोर्ट भी, उसके राइट्स भी इंडिया ने हासिल कर लिए। लेकिन अगर हम इंडिया की प्राइवेट कंपनीज की बात करते हैं, अगर हम अडानी जो पोर्ट्स हासिल कर रहा है उसकी बात करते हैं, तो उसमें तो हम आपको पहले ही बता चुके हैं, अमान पोर्ट और फिर इसराइल की हैफा पोर्ट, कई एक पोर्ट्स हम बता चुके हैं कि किस तरीके से इंडिया का इन्फ्लुएंस जो है वो कैसे बढ़ रहा है। अब ये वाली जो पोर्ट कही जा रही है, India has secured a strategic win by winning operational rights for the Mongla port terminal in Bangladesh over China. It is the country's second largest sea port after Chittagong. The development is seen as part of New Delhi's broader efforts to counter Beijing's growing influence in Indian Ocean. तो जैसा मैंने पहले कहा, ये वही बात लिखी जा रही है हर जगह पर कि अब जो चाइना का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है वो हम देख रहे हैं कि भारत कितनी कामयाबी के साथ रोक रहा है, उसमें अपनी अपनी उसकी स्ट्रेटजी है वो बड़ी सही जा रही है। इससे पहले हम आपको ये बता चुके हैं कि अफ्रीकन कंट्रीज़ की जब हम बात करते हैं वहाँ पर चाइना का कितना ज़्यादा इन्फ्लुएंस था और है अभी भी, लेकिन उसको कैसे कट किया और कैसे दरमियान से हमने देखा कि इंडिया ने अफ्रीकन कंट्रीज़ में अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाया, इंक्रीज़ किया, वहाँ पर ट्रेड बढ़ाई।
ये जो मोंगला पोर्ट है, इससे सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि दोनों बांग्लादेश और इंडिया के बीच बायलैटरल ट्रेड इंक्रीज़ होगी, बायलैटरल उनके रिलेशंस बहुत बेहतर होंगे, बहुत बढ़ेंगे। जो इंडियन ओशन में इन्फ्लुएंस की बात है, ऑब्वियसली वो तो अपनी जगह पर है ही, इसके बगैर कैसे गुजारा है, और यही एक बहुत बड़ी कामयाबी है उनकी। The terminal will be operated by Indian Port Global Limited IPGL। China के लिए मैरीटाइम या इंडियन ओशन में इन्फ्लुएंस इसलिए बहुत अहम है कि चाइना की 80% एनर्जी इंपोर्ट्स जो हैं that pass through the Indian Ocean. Mongla जो है, मोंगला पोर्ट डील, उसको ऐसे ही देखा जा रहा है कि जैसे चाइना ने जो सब्सटैंशियल इन्वेस्टमेंट्स कर रखी हैं, तो ये एक उसको बड़ा धचका लगा कि इसके अंदर भी वो इन्वेस्ट ये करना चाहता था, लेकिन यहाँ पर उसको ये वाली इन्वेस्टमेंट नहीं करने दी गई, क्योंकि ये मोंगला पोर्ट जो है ये India's influence over key maritime locations to reinforce its role in regional security. तो आप समझ सकते हैं कि ये रीजनल सिक्योरिटी की बात है। चाइना जो कि बांग्लादेश में इतना बड़ा इन्वेस्टर हो, मैं देख रही थी कि कहा जा रहा है कि कोई सिग्निफिकेंट इन्वेस्टर जो है बांग्लादेश में चाइना, उसका with projects including the development of a 750 acre industrial park in Chittagong and a single point system at the Chittagong port. फिर मोंगला पोर्ट जो है, फिर भी जो मोंगला पोर्ट है represents a critical juncture where Bangladesh must navigate its relationship with both China and India. Bangladesh की शेख हसीना के चाइना और इंडिया के विजिट्स जो होते रहे, तो उसमें एक बैलेंसिंग एक्ट भी नज़र आ रहा था। वो लग रहा था कि वो उनकी ख्वाहिश ये है कि वो इंडिया से भी बहुत अच्छे बना कर रखें और चाइना के साथ भी उनकी चलती रहे। कोशिश उन्होंने बहुत की। अब देखिए, इससे पहले जो बात की जा रही थी तीस्ता की, और वो जो रिवर प्रोजेक्ट है उसके ऊपर भी इंडिया को कामयाबी हासिल हो रही है।